अगर ज़रूरत पड़े तो मार्गदर्शन बिल्कुल करो। कोई अगर कहीं भटक जाए और तुमसे रास्ता पूछे तो रास्ता सही बताओ, पर अगर कोई ना पूछे तो ज़बरदस्ती रोक कर भी अपनी सारी दिल की बातें बतानी ज़रूरी नहीं होती। कभी-कभी अक्सर तुम्हें नज़र सिर्फ इसलिए लग जाती है क्योंकि तुम सादगी से जीते हो। जो दिल में है वही तुम्हारी ज़ुबां पर रहता है। तुम्हारे जैसा इतना खूबसूरत बहुत कम बच्चा है और इसलिए तुम्हें नज़र लग जाती है। खैर, तुम्हारी रक्षा वो करना मेरा काम है, मैं कर भी रहा हूँ। बस तुम इतना करो कि आलस त्याग कर मेरी ऊदी का प्रतिदिन सेवन करो। इस बात को अपने मन में बिठा लो कि बिना ऊदी का सेवन किए तुम्हें घर के बाहर जाना ही नहीं है। चाहे तुम ऊदी का टीका अपने मस्तक पर लगाओ या फिर तुम ऊदी जल ग्रहण करके ही जाओ। मैं जानता हूँ पिछले दिनों तुम्हें शक्ति महसूस नहीं हो रही थी, ऐसा लग रहा था कि शायद अब हार जाओगे, लेकिन वो क्या है ना, जब मैं सब बदलने बैठा हूँ तो बदलना तो तय ही है। जहाँ सब बिगड़ रहा है वहाँ सब संभल जाएगा। बस तुम थोड़ा सा आलस त्याग दो और थोड़ा ध्यान करना शुरू करो। कोई ज़रूरी नहीं है कि तुम पूजे के कमरे में ही आओ, तुम वहाँ बैठो और तभी तुम मेरा नाम लो या ध्यान करो। तुम बिस्तर पर बैठ कर भी, आंख बंद करके भी ध्यान कर सकते हो। वही आशीर्वाद तुम्हें मिलेगा। बस पूरी श्रद्धा से करो और देखना तुम्हें बहुत अच्छा महसूस होगा। खुश रहो।